हेलो दोस्तों, आज आपके लिए काफ़ी खूबसूरत फ्रंट एलिवेशन का डिज़ाइन लेके आया हूँ। इसमें आज अपन डिस्कस करने वाले हैं उसका फ्रंट एलिवेशन, उसका नक्शा पूरा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। साथ में आपका इसका इंटीरियर व्यू भी दिखाने वाला हूँ, मतलब अंदर से कैसे नज़र आने वाला है। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये प्लॉट रहने वाला है 720 स्क्वायर फीट का, इसमें पूरा कंस्ट्रक्शन किया हुआ है। और यहाँ पे एक तरफ रोड का अप्रोच रहेगा और बाकी तीनों साइड अदर ओनर प्रॉपर्टी है, मतलब उस तरफ अपन वेंटिलेशन नहीं दे सकते हैं। तो इस तरह हमने यहाँ पे डिज़ाइन किया हुआ है। और लास्ट में आपको दिखाऊंगा इसका जो हमने कलर कॉम्बिनेशन बनाया था उसका नक्शा भी दिखाऊंगा। तो वीडियो के साथ बने रहिए और चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको डेली हमारे चैनल पे ऐसी खूबसूरत हाउस प्लान की डिज़ाइन देखने को मिलेगी। तो दोस्तों हमने हमारे चैनल पे हज़ारों की तादाद में हाउस प्लान के नक्शे की वीडियो अपलोड किए हुए हैं और आने वाले समय में भी आपको काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन देखने को मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कुछ डिज़ाइन इस तरह रहने वाला है। यहाँ पे एक डोर रहने वाला है और यहाँ पे एक विंडो दी हुई है। तो ये डोर और विंडो अपना ड्राइंग हॉल का रहेगा और इसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं गेट का अप्रोच दिया हुआ है। सो ये हमारे पास नक्शा आया था, हमारे क्लाइंट ने भेजा था, उनके अनुसार यहाँ पे हमने थ्री डी एलिवेशन बना के दिया था। इसमें टू बी एच के का हाउस प्लान का डिज़ाइन उन्होंने किया हुआ है। आप चाहे तो इसे थ्री बी एच के भी बना सकते हैं। तो मैं उसका ऑप्शन भी दिखाने वाला हूँ कैसे आप इसे थ्री बी एच के बना सकते हैं। सो गाइस अभी आपको दिखा देता हूँ कैसा रहने वाला है। तो ये आपका हेडरूम रहने वाला है, डिज़ाइन कुछ इस तरह रहेगी। ये आपका पूरा ओपन टेरेस आपको देखने को मिलता है। तो अभी इसका इंटीरियर व्यू देख लेते हैं कैसा रहने वाला है। तो दोस्तों इंटीरियर में आप देख सकते हैं कुछ इस तरह नजर आने वाला है। यहाँ पे आपका पोर्च रहने वाला है, यहाँ पे आपकी एक बाइक आराम से पार्क हो जाएगी और यहाँ पे आपकी सीढ़ियाँ स्टार्ट होती है, इस तरह ऊपर के मंजिल पे जा सकते हैं घूम के। तो घर की मेन एंट्रेंस यहाँ पे रहने वाली है, इससे अंदर चले जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक पैसेज देखने को मिलता है। देन यहाँ पे ड्राइंग हॉल रहने वाला है, इसको एक अटैच टॉयलेट भी डिजाइन किया हुआ है। तो मतलब ये अपना कॉमन टॉयलेट रहने वाला है, जो भी आपका गेस्ट है इसे यूज़ कर सकता है। देन आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक लिविंग हॉल मिलता है, यहाँ पे आपका डाइनिंग अरेंज हो सकता है, फैमिली का सेट आउट की तरह आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और उसके सामने और यहाँ पे किचन डिजाइन किया हुआ है। किचन की साइज भी उसका पूरा डिटेल में आपको नक्शे में डिटेल में बताऊंगा कैसा रहने वाला है। देन बैक साइड दो बेडरूम रहने वाले हैं, एक बेडरूम यहाँ पे रहेगा और एक बेडरूम यहाँ पे रहने वाला है। यहाँ पे देख सकते हैं अरेंजमेंट कुछ इस तरह की हुई है, एक अटैच टॉयलेट यहाँ पे डिजाइन किया हुआ है। तो यहाँ पे दो डोर रहने वाले हैं, यहाँ पे इसे यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह इसका थ्री डी रहने वाला है। मैं आपको अभी नक्शा दिखा देता हूँ, नक्शा उसका कैसा रहने वाला है। तो दोस्तों इस तरह उसका नक्शा रहने वाला है। चौड़ाई उसकी 20 फीट रहने वाली है, लंबाई उसकी सैंतीस फीट रहने वाली है। इसमें टू बी एच के का उन्होंने डिज़ाइन बनाया हुआ है, आप चाहे तो इसे थ्री बी एच के भी बना सकते हैं, उसका ऑप्शन में मैं आपको बताने वाला हूँ। पहले तो अपन समझ लेते हैं कौन सी रूम की साइज क्या रहेगी, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कैसे आप उसे थ्री बी एच के बनवा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मेन गेट का अप्रोच उन्होंने दिया था। देन उसके बाद यहाँ पे आपको पार्किंग स्पेस मिलता है। तो सीढ़ियों के नीचे आपके पार्किंग स्पेस रहने वाले है, यहाँ पे आपकी एक बाइक आराम से पार्क हो जाएगी। तो जो पोर्च रहने वाले है उसकी साइज रहने वाली है आठ फीट छः इंच बाई पंद्रह फीट रहने वाली है। इसमें यहाँ पे उन्होंने सीढ़ियाँ डिजाइन की हुई है। और तो यहाँ पे राइजर थ्रेड की साइज देख लेते हैं। तो एक विड्थ रहने वाली है जो अपनी स्टेप रहने वाली है तीन फीट तीन इंच की रहने वाली है।
उसका थ्रेड दस इंच का रहने वाला है, राइजर साढ़े छः इंच का रहेगा। यहाँ पे मेन डोर का अप्रोच दिया हुआ है, तीन फीट छः इंच वाइट का यहाँ पे आपको पैसेज मिलता है। यहाँ पे ड्राइंग हॉल डिजाइन किया हुआ है, दस फीट साढ़े चार इंच बाई नौ फीट तीन इंच का रहने वाला है। सिटिंग का प्रोविजन यहाँ पे दिया हुआ है और यहाँ पे उन्होंने एक डोर दिया हुआ है। तो दोस्तों ये डोर ऑप्शन रहने वाला है, इसे आप क्लोज भी करवा सकते हैं। यहाँ पे कॉमन टॉयलेट रहने वाला है, छः फीट छः इंच बाई पाँच फीट का रहेगा। यहाँ पे कमोड का प्रोविजन दिया हुआ है। वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे एक ओटीएस मिल जाता है, डेढ़ फीट बाई दो फीट का रहेगा। आगे यहाँ पे देख सकते हैं लॉबी रहने वाली है, दस फीट साढ़े चार इंच बाई नौ फीट साढ़े दस इंच की। यहाँ पे आप डाइनिंग अरेंज कर सकते हैं, कॉमन सिटिंग अरेंज कर सकते हैं अपने फैमिली मेंबर्स के लिए। यहाँ पे किचन डिजाइन किया हुआ है, आठ फीट छः इंच बाई छः फीट तीन इंच का रहेगा। किचन का प्लेटफॉर्म यहाँ पे आप देख सकते हैं। और किचन के वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे एक विंडो मिलती है जिससे किचन को प्रॉपर वेंटिलेशन मिल सके। आगे यहाँ पे देख सकते हैं नौ फीट बाई दस फीट का बेडरूम रहने वाला है। इसके लिए यहाँ पे एक डोर रहने वाला है और यहाँ पे एक डोर दिया हुआ है, तो जिससे अपन ये टॉयलेट को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ओटीएस रहेगा, जाली आप देख सकते हो ऊपर की मंजिल पे। और राइट साइड में एक बेडरूम उन्होंने डिजाइन किया हुआ है, नौ फीट तीन इंच बाई नौ फीट साढ़े दस इंच का रहेगा। तो इससे वेंटिलेशन भी मिल जाएगा, बेडरूम काफ़ी खूबसूरत रहने वाले हैं। अगर आप इसे थ्री बी एच के बनाने चाहते हैं तो यहाँ पे इस तो इस टॉयलेट को आपको कॉमन रखना पड़ेगा। यहाँ पे उसका डोर दे सकते हैं और यहाँ पे आपको एक क्लोज करवा सकते हैं। तो ये अपना ड्राइंग हॉल बेडरूम रहने वाला है। लॉबी उन्होंने डिज़ाइन की हुई इसे आप ड्राइंग हॉल की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह अपन इसे थ्री बी एच के बना सकते हैं। अभी मैं आपको रेंडर फाइल दिखा देता हूँ, उसका कलर कॉम्बिनेशन कैसा रहने वाला है। तो दोस्तों फाइनल होने के बाद आपका डिज़ाइन कुछ इस तरह नजर आने वाला है। तो दोस्तों इस तरह हमने डिज़ाइन किया था। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करिए।